2014 में जब मैं चुनाव लड़ा था, इन 5 गांवों का सहयोग मिला। उससे पहले 14 के चुनाव से पहले मैंने इनके लिए मुंडन कराया, अनशन किए, इनके धरने और उसमें बराबर मैं जाता रहा। और एक लंबी लड़ाई के बाद आज माननीय पूर्व मुख्यमंत्री हरियाणा श्री मनोहर लाल जी और अब के माननीय मुख्यमंत्री माननीय नायब सैनी जी, ये एक ऐसा ऐतिहासिक फैसला इन 5 गांवों के लिए करके दिया है जिसमें इन्हें 50-60 करोड़ रुपए की छूट मेरे किसानों को मिली है।
आप आज तक सरकार के साथ खड़े रहे हैं, तो अब विधानसभा चुनावों का शंखनाद हो गया है, क्या समझते हैं भाजपा से टिकट को लेकर कितने आश्वस्त हैं?
देखिए, मैं आश्वासन पर नहीं जीता, मुझे परमपिता परमात्मा के आशीर्वाद चाहिए और मेरी जनता जनार्दन का आशीर्वाद और आश्वासन। टिकट देते हैं तो उनका धन्यवाद, चुनाव लड़ेंगे, नहीं देते हैं तो जनता के हवाले, ये जाने इनका काम जाने।
काम मुश्किल नहीं था, काम असंभव था, जिसको करके दिखाया।
अच्छा।
क्योंकि Nayanpal जी ने इतना बड़ा काम कराया जिसकी कोई हद नहीं। इसको हर आदमी काम नहीं करा सकता। और आज हमारे पांचों गांवों के किसान खुश हैं, उनके चेहरे पर मुस्कुराहट है। क्यों है? 50 करोड़ का फायदा Nayanpal जी ने कराया है।
IMT के 5 गांव के किसान आज विधायक Nayanpal Rawat के निवास पर पहुंचे हैं और घेर कर बैठे हैं। ये घेराव खुशी का है या ये घेराव नाराजगी का है? आप कैमरे की नजर से देखेंगे यहाँ पर कि तमाम गांव की मौजूद सरदारी यहाँ पर मौजूद है और बड़ी उपलब्धि के लिए यहाँ पहुंचे हैं। चर्चा हो रही थी ऐसे, और क्या ये उपलब्धि है और कैसे किसानों के चेहरों की रौनक लौटाने का काम विधायक Nayanpal Rawat ने किया है। सर, आज चंदावली के साथ साथ जो अन्य गांव के किसान हैं वो काम हुआ है, जो चेहरों की रौनक लौट आई है।
देखिए, वैसे तो आपको ज़्यादा तो यही बता पाएंगे, लेकिन जब मैं विधायक नहीं था, इन 5 गांवों की बेशकीमती ज़मीन हमारी जो हरियाणा की उस समय की सरकार थी माननीय भूपेंद्र हुड्डा जी की, इनकी कौड़ियों के बाद आप देखिए 12,000 रुपये का, 13,000 रुपये का वो जमीन, 12,000 रुपये का किला, 12 लाख का किला, 16 लाख का किला, इस तरह से एक्वायर किया। हम लोगों ने जब हम भारतीय जनता पार्टी ना केंद्र में सरकार में थी ना स्टेट में सरकार में थी, तो माननीय राजनाथ जी सहित आदरणीय कृष्णपाल गुर्जर सहित हम सब लोग इनके बराबर बीच में जाते रहे और उस पैसे का शायद 72 लाख रुपए मिला था, बाद में बढ़ के 72 लाख रुपए हो गया था, तो उसको उस समय बढ़वा करके 72 लाख किया। और हमने कुछ इनकी बड़ी परेशानी थी कि कुछ एनहांसमेंट का पैसा, इंटरेस्ट, पीनल इंटरेस्ट, इस तरह से इन पर एक बोझ बना दिया था पैसे का। और जो पैसा इन किसानों को मुआवजे का मिला था वो कहीं ना कहीं खेतों में या अन्य संसाधनों में लगा दिया। अब इनके ऊपर पैसे का इतना बर्डन बना दिया कि ये ना तो प्लॉट ले सकते थे R&R का, ना ही वो पैसा भर करके अपने प्लॉट को फ्री करा सकते थे। मैंने 2014 में जब मैं चुनाव लड़ा था, इन 5 गांवों का सहयोग मिला। उससे पहले 14 के चुनाव से पहले मैंने इनके लिए मुंडन कराया, अनशन किए, इनके धरने और उसमें बराबर मैं जाता रहा। और एक लंबी लड़ाई के बाद आज माननीय पूर्व मुख्यमंत्री हरियाणा श्री मनोहर लाल जी और अब के माननीय मुख्यमंत्री माननीय नायब सैनी जी, ये एक ऐसा ऐतिहासिक फैसला इन 5 गांवों के लिए करके दिया है जिसमें मैंने 50-60 करोड़ रुपए की छूट मेरे किसानों को मिली है। तो मैं हरियाणा सरकार का जो कहीं भी लागू नहीं होता पूरे प्रदेश में, केवल और केवल IMT के इन 5 गांवों में लागू होता है। मैं तहे दिल से अपने पांचों गांवों की तरफ से हरियाणा सरकार का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। मैं साथ के साथ किसान भाइयों को बधाई भी देता हूं और इनका धन्यवाद भी इसलिए करता हूं, एक बहुत लंबी लड़ाई, देखिए 4 दिन में ही कोई लड़ाई छोड़कर भाग जाता है, 4 साल में छोड़ जाता है। इन्होंने लगभग 12 साल ये लड़ाई लड़ी है, 12-13 साल के बाद, और उसके बाद इनको ये जो सफलता मिली है उसके लिए ये स्वयं भी इसके जिम्मेवार हैं, क्योंकि इन्होंने लड़ाई बराबर एक किसान के बेटे की तरह, एक किसान भाई की तरह लड़ी। और मैं भी क्योंकि एक छोटा सा किसान का बेटा हूं, इनकी बात को अच्छे तरह से समझता हूं, इनकी फीलिंग को समझता हूं और उसी को लेकर के, और मैं तो आज एक बात कहता हूं कि व्यक्ति अच्छे मन से, सच्चे मन से जिस काम पर खड़ा हो, चाहे कोई नेता हो चाहे कोई और हो, इन लोगों को सामने जब इनकी कमेटी मिलने गई तो सरकार के कुछ अधिकारियों ने कहा कि अगर Nayanpal Rawat अगर स्वयं के लिए इतनी मीटिंग कर लेता तो शायद करोड़ों रुपए के काम चाहे विकास के चाहे अपने पर्सनल काम भी करा लेता, लेकिन मैंने वो सब छोड़कर 5 गांवों की लड़ाई लड़ी और आज मुझे जीत का जो स्वाद मिला है उसके लिए मैं बहुत खुश हूँ। मेरे लोग खुश हैं और इनकी खुशी में मेरी खुशी है।
विधायक जी, बतौर निर्दलीय विधायक आप आज तक सरकार के साथ खड़े रहे हैं, तो अब विधानसभा चुनावों का शंखनाद हो गया है, क्या समझते हैं भाजपा से टिकट को लेकर कितने आश्वस्त हैं?
देखिए, मैं आश्वासन पर नहीं जीता, मुझे परमपिता परमात्मा के आशीर्वाद चाहिए और मेरी जनता जनार्दन का आशीर्वाद और आश्वासन। जिस प्रकार का चुनाव में आज ये 2024 का चुनाव होने जा रहा है, इतनी पॉजिटिविटी जनता की मैंने कभी नहीं देखी। दुनिया तो और जो नेता है वो लोगों को बुला बुला के थक गए, लोग वहां जाते नहीं है। और परमपिता परमात्मा की कृपा से मेरे पास सैकड़ों कॉल डेली आती हैं कि हम तैयार बैठे हैं, आप निकलो, गांव में आओ और अपना चुनाव लड़ो। रही बात भारतीय जनता पार्टी के टिकट की, देखिए मैं भारतीय जनता पार्टी का एक अनन्य सिपाही हूँ और हमेशा फ्रंट फुट पर आगे बढ़ करके खेल करके मैंने भारतीय जनता पार्टी के लिए काम किया है, चाहे सदन के माध्यम से, चाहे राज्यसभा के माध्यम से, चाहे समर्थन के माध्यम से मैं भाजपा के साथ अड़े खड़ा रहा। लोकसभा के चुनावों में, तीनों चुनावों में मैंने भाजपा के लिए पूरी तरह डटकर काम किया है और एक भारी नेगेटिविटी होने के बावजूद जी, भारी नेगेटिविटी होने के बावजूद मैंने अपनी जनता से हाथ जोड़े, मैंने इनको मनाया और लोकसभा में एक बड़ा अंतर जो यहाँ जीत का होना था उसको कम करके मात्र 7300-7200 वोट से हम पीछे रहे कांग्रेस के कैंडिडेट से, लेकिन फिर भी मैं जनता का धन्यवाद करता हूं।
कल भी एक समर्थन देकर आए हैं आप।
तो इसलिए मैं भारतीय जनता पार्टी का एक अनन्य सिपाही हूं।
टिकट देते हैं तो उनका धन्यवाद, चुनाव लड़ेंगे, नहीं देते हैं तो जनता के हवाले, ये जाने इनका काम जाने। लेकिन ये तय है कि ये जनता जनार्दन मुझे विधानसभा जरूर भेजेगी, इतना मुझे विश्वास है।
25 अगस्त को बड़ा बूथ सम्मेलन करने जा रहे हैं Nayanpal Rawat का चुनावी शंखनाद समझा जाए इसे, चाहे टिकट मिले, घोषणा करे भाजपा या ना करे।
देखिए, टिकट का फैसला भारतीय जनता पार्टी को लेना है और क्योंकि जो लोग हैं आज के समय में जो मेरे खिलाफ लड़ना चाहते हैं, उनकी तैयारी 2 महीने की, 4 महीने की, 1 साल की हो सकती है। Nayanpal Rawat की तैयारी तो पहले दिन जब चुनाव लड़ता है, चाहे हारने का चुनाव रहा हो और अब जीतने का, मैं तो अगले दिन ही चुनाव की तैयारी रखता हूँ। उसमें जो सबसे बड़ी बात है, देखिए मैडम, मैं आपको बड़े खुले मन से बताऊं, मैंने भी विधायकों के साथ बहुत समय बिताया है, विधायक मंत्री बहुत देखे हैं, लेकिन विधायकों के पास काम की तो दूर की बात है, एक सत्कार नाम की चीज़ नहीं मिलती, एक मान की चीज़ नहीं मिलती थी। जो मैंने मेरी जनता को भगवान मानकर पूजा है, इसकी सेवा एक परमात्मा के रूप में की है। परमात्मा को तो मैं अदृश्य है, उसको मैंने देखा नहीं है, लेकिन जनता रूपी परमात्मा को मैंने देखा है। और जब हम जनता रूपी परमात्मा को संभाल भी नहीं सकते, उसका सत्कार भी नहीं कर सकते, फिर किस प्रकार के लीडर हैं हम? इसलिए मैं जनता जनार्दन की सेवा और पूजा बड़े मन और लगन से करता हूं। इसलिए मुझे पूर्ण आत्मविश्वास है और कोई ओवर कॉन्फिडेंस है कि विधानसभा चंडीगढ़ जाऊंगा 24 मई में।
और देखिए कुछ किसानों से भी बात कर लेते हैं, क्योंकि जब भी किसानों की बात होती है तो कभी एमएसपी को लेकर या कभी किसी बात को लेकर अक्सर शिकवा शिकायतें करते नजर आते हैं, चिंता की लकीरें माथे पर नजर आती है। लेकिन आज कुछ माहौल बदला बदला सा नजर आ रहा है यहाँ prithla विधानसभा क्षेत्र में। क्या नाम है सर आपका?
रामनिवास नागर
आज पहली बार मैंने देखा, मैं इतनी पत्रकारिता करती हूँ कि किसानों के चेहरे की खुशी जो है वो देखने लायक है। जैसे घर में बिटिया की शादी होती है तो भी चिंता होती है, लेकिन आज बेटे की शादी की तरह खुश हैं। तो ऐसी क्या उपलब्धि थी, क्या इतना मुश्किल काम था जो नैनपाल जी ने कराया?
जी, बहुत अपार खुशी है। और काम मुश्किल नहीं था, काम असंभव था, जिसको करके दिखाया है।
अच्छा,
और जो
बता रहे थे अधिकारी भी कह रहे थे मत करो, नुकसान होगा सरकार को करोड़ों।
ये हमारे सामने की बात है, हमसे कुछ जो अधिकारियों ने कहा था कि अगर ये अपना काम मांगता तो बहुत फ़ायदा करवा लेता। और जो पहले एमडी साहब से उन्होंने हमसे कहा था कि ये जो आपका काम हुआ है ये सिर्फ विधायक Nayanpal Rawat की मेहरबानी है, अगर कोई और होता तो ये काम आपका काम बिल्कुल भी नहीं होता। तो इसलिए हमें बहुत ज़्यादा खुशी है।
जी बिल्कुल, आप संघर्ष में साथ रहे हैं, बालों की बलि दी थी किसानों ने और नैनपाल जी साथ थे। बालों की बलि आपको लगता है किसानों की रंग लाई, नैनपाल जी की रंग लाई?
बिल्कुल बिल्कुल, किसानों की भी और विधायक की भी हमारी जो संघर्ष था वो भगवान ने पूर्ण किया। और मैं समझती हूँ कि विधायक जी का इसमें इतना बड़ा रोल था कि उन्होंने हमारी समस्याओं को सबको लेके आगे करा। और आज जो फैसला है उस फैसले में स्पेशली जो शब्द लिखे हैं कि IMT Faridabad के लिए ये सिर्फ काम हुआ है, पूरे हरियाणा में ये चीज़ लागू नहीं होगी, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी काबिलियत और एक संघर्ष का एक हमारे लिए सफल नतीजा है।
बिल्कुल सफल नतीजा। और चलिए एक बात, क्योंकि चुनावों का माहौल चल रहा है तो एक बात और पूछ लेते हैं। बाबूजी, क्या नाम है आपका?
महावीर सिंह।
कहाँ से हैं बाबूजी?
मच्छगर से।
अच्छा, आप ये बताइए मुझे, कई बार लोग कहते हैं 5 साल में विधायक से नाराज हो जाते हैं लोग, दूसरा बंदा जो है वो स्ट्रांग होता है, क्या लगता है prithla में राजनीति का ऊंट किस करवट बैठेगा?
देखो जी, राजनीति तो समय बताएगी, ये तो मैं भी नहीं ले सकता निर्णय, पर ज्यादातर लोग Nayanpal जी के साथ रहेंगे, क्योंकि Nayanpal जी ने इतना बड़ा काम कराया जिसकी कोई हद नहीं। इसको हर आदमी काम नहीं करा सकता। और आज हमारे पांचों गांवों के किसान खुश हैं, उनके चेहरे पर मुस्कुराहट है। क्यों है? 50 करोड़ का फायदा Nayanpal जी ने कराया है।
बिल्कुल, करोड़ों का फायदा कराया। कौन से गांव से हैं आप?
क्या बोल? नवादा से।
ये जो लाभ कराया नैनपाल जी ने, आपको लगता है कि क्रेडिट इनको मिलना चाहिए या किसी और ने भी मदद की?
हाँ, इनको ही मिलना
ऐसा तो नहीं इनके मुंह पर ही बोल रहे हैं?
नहीं, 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 इनको ही मिलना चाहिए, और किसको मिलेगा? इनको ही मिलेगा।
जी
हाँ जी,
बाबूजी, जब ये नहीं हुआ था ये फैसला, तब क्या स्थिति थी और अब क्या स्थिति हो जाएगी?
अब बढ़िया स्थिति हो रही है,
फायदा मिलेगा किसानों को?
फायदा मिलेगा जी।
चुनावों का समय चल रहा है, Nayanpal जी की स्थिति कितनी और मजबूत देखते हैं?
बहुत मजबूत करेंगे इनको और अभी तो।
जी ठीक कह रहे हैं
Nayanpal जी के साथ खड़े हैं जी, जनता साथ तन मन धन से साथ रहेंगे।
तो देखिए, kisan को जो है वो देश की रीढ़ कहा जाता है और जब ये रीढ़ किसी के साथ लग जाती है तो इसे बड़ी उपलब्धि कहा जाता है। और आज prithla विधानसभा क्षेत्र से निर्दलीय विधायक Nayanpal Rawat ने इस रीढ़ को अपने समर्थन में लाने का काम किया है एक बड़ी उपलब्धि के साथ। और 25 अगस्त बूथ सम्मेलन चुनावी शंखनाद इसे कहा जा सकता है विधायक Nayanpal Rawat का। तो देखना ये होगा कि विधानसभा चुनाव नजदीक है और अब kisan, जवान और साथ में जो prithla की जनता है वो Nayanpal Rawat के हाथ किस तरह से पहले से भी ज्यादा और मजबूत करती है। कैमरा पर्सन शिवम के साथ Faridabad से पूजा शर्मा, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।